शूटिंग नर्क में भी होगी तो नर्क में भी चले जाएंगे गोलमाल और धमाल जैसी फिल्मों से लोगों को गुदगुदाने वाले हासिक कलाकार बॉलिवुट के एक्टर संजे मिश्रा लखनो पहुँचे और उन्होंने लोकल 18 से खूब सारी बाते की इस दोरान उन्होंने भारत और मालदीव पर भी अपनी राय रखी सुनिये क्या कहा पाले संजे मिश्रा जी आज नवाबो के शहर लखनो में और इस समय न्यूजेटीम के साथ मौजूद है आए सर से बात करते हैं कि आज यहां पर वो अंतिम फासी अपने आने वाली फिल्म के लिए आए हैं इस से क्या उमीद है और किस तरह की फिल्म है के एक रिश्टे वाली फिल्म है हजबन, वाइफ, बच्चे और नाम है अंतिम फासी तो इमोशनल फिल्म होगी, भावनात्मक फिल्म होगी और उमीद है ऐसे फिल्मों से, हर काम से आपको अपनी एक उमीद रहती है अगर अच्छे बन जाए और आ जाए तो बस मज़ा जाता है तो उमीद भी है, दस दिन बाद से शूटिंग शूरू करेंगे दस पंदरे दिन बाद से इसी शहर लखलों में, आपके नवाबों के सहर लेकिन नवाब वाली फिल्म नहीं है, बहुत इमोशनल ड्रामा है मेरे आप से एक सवाल, हमने हमेशा आपको हसते हसाते हुँ देखा है लोग आपको उसी कैरेक्टरिम पसंद करते हैं, लेकिन आपने सड़ली अब चेंज किया है तो ये वक्त की डिमांड के नुसर या खुल चाहते हैं, कुछ अलग रोल करें मैं और अीशे लेको जाल के गहा कया हिंए जिसल में मैं आजीअशा भी मुझेए लृरा भी किन्हां हिसए यानी थीज़ क्वार्टिम अगले यानि फेस दिन के लागनों में ही रहने वाले और निमोना खाया कभी, बस तो निमोना होगा, निमोना बनेगा, आपसे एक आखरी सवाल है, क्या आपकी भी लक्षदीप या मालदीव जाने की को इरादा है, पिलाल तो काम करने का इरादा है, अगर शुटिंग नर्क में भी होगी, तो नर्क में भी चले जाएंगे, मेरा लग खराब है मैं कभी भी मलिहाबाद आम के सीजर में नहीं आ पाता हूं मैं एक बार आ भी गया तो बस एक महीने बाद आने वाला है इस तरह की कुछ हाँ देखे अगर आ गया तो लास्टाइम आम के टाइम पे ही थे लेकिन बस अभी 15-20 दिन बाद पकेगा इस टाइब के था तो सर हम यह कह सकते कि आने वाले आपकी फिल्म के लिए सब लोग वेट करें और सर दर्शकों के लिए कुछ बोल दीजे इस फिल्म को ले करके अच्छी एमोशनल कहानी है फैमली के साथ देखने वाली कहानी है देखिएगा ज़रूरा